क्या बात कर रहा है छोटे, तेरी एक्जाम मेरे घर के पास वाले कोलेज में होने वाली है अरे यार इस कोलेज का दिन तो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, तो टेंशन मतले, अभी मैं तेरे पास होने का जुगाड करवाता हूँ अरे वाट टिपसंदादा फिर तो आप जली से अपने उस फ्रेंड से बात करो और मेरे पास होने का जुगाड करवा हाँ हाँ छोटे, उसे तुम्हें अभी कोल लगाता हूँ यो, what's up guys, welcome to my youtube channel, अगर अभी तक अपने चनल को सब्सक्राइब ने किया है, तो सब्सक्राइब कर ले जूग कि आज में वोती दमाकितार वीडियो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, अभी exam का time चल रहा है, हर किसी की exam हो रही है, तो भाई, आज रोफिरो की भी exam होने वाली है, जो कि हमारे सामने वाले college में होगी और यार, ये college ना, टिपसन दादा के घर के काफी close है, और वैसे तो आप लोग जानते ही हो, यार, रोफिरो ने पूरी साल में कुछ भी पढ़ाई नहीं किया है, तो यार, अभी रोफिरो जा रहा है, अपने टिपसन दादा के पास कुछ ना कुछ जुगाड बिठाने है हलो टिपसन दादा, हलो रोफिरो, आओ यार, आस तो बड़े दिनो बाद आए, क्या हाल चाले तुमारे, अरी यार, टिपसन दादा, मैं तो एक दम मस्तूं, बस यार, आपके पास एक चोटा सा काम लेके आया हूँ, ये जो आपका गार है ना, इसके पास में जो को लेज उसके अंदर आज मेरी एक्जाम होने वाली है, आपके तो कोई ना कोई सेटिंग होगी उसके अंदर, यार, मेरा जुगाड बिठा दो यार, टिपसन दादा, मैं ये इस साल कुछ पी पढ़ा ही नहीं किये यार, मुझे कैसे ना कैसे कर के ये ये एक्जाम पास कानी होगी क्या बात कर रहा है चुटे, सच में, ये मेरे बगल वाली कोलेज में तेरी एक्जाम होने वाली यार, यार, चुटे, क्यो टेंसल ले रहा है, इस कोलेज का दीन तो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, मैं तेरी सेदिंग कर दूँ तुझे पास कर दूँगा, तुझे टेंशन ले ले रखा है, तुझे कैसे बिलीव होगा, रुप तुझे दो मिनिट मैं अभी इससे बात करता हूँ, और तेरे पास होने का कोई ने कोई जुगार बैठाता हूँ, ये ले छोटे, मैंने उसे बात का लिए, वो कह रहा है कि टिपसन अपने दोंसे कह दो, कि एक्जाम में दिल खोल कर चिटिंग करे, बस टीचर की नजर में ना आए, अगर टीचर ने पकल लिया तो फिर प्रोब्लम हो सकती है, लेकिन फिर भी ज़्यादा घबराने की कोई बात नीए, तेरे पास तीन लाइफ लाइन रहेंगी, अगर तीन बार तुझे टीचर चिटिंग करते ह तो तुझ सेफ है, अगर तीन बार से जादा बार पकल लिया ना, चोती बार अगर टीचर ने तुझे चिटिंग करते हुए पकल लिया तो फिर तो तुझे मेरा दोस्त भी नहीं बचा पाएगा चोटे, अरे तीन बार की तो बात ही छोड़ो टिपस इंदादा, मुझे त पकड़ सकता, क्योंकि मैं कभी किसी के नजर में या था, मैं चुटिंग करने में तो अवल हूँ, और अगर किसी एक आदी गलती की वज़े से पकड़ा भी गया, तो आपका दोस्त है ना, मुझे बचाने के लिए, तो बस अब तो मुझे बिल्कुल पी टेंशे नियो और अब ही तो मैं एक्जाम देने चाऊंगा और टॉप करके आऊंगा, हाँ छोटे, तुझे तो एक्जाम में जरूर से टॉप करना होगा, वैसे तेरी एक्जाम है कब की, अरे आज की है टिपसिंदादा, अभी की है, बस मैं अब एक्जाम ही देने जा रहा हूँ, अच्छा ठीक है तफीर, all the best चोटे, थेंक्यू टिपसिंदादा, थेंक्यू सो मच, बस मैं अभी जाता हूँ और एक्जाम देखे आता हूँ, तो चलो दोस्तों, जल्दी से जलते हैं एक्जाम देने, सच में यार, मैं तो एक्जाम के नाम से काफी गप रहा हूँ था, लेकिन टि यह क्या, यहां तो कोई दिखाई नहीं दे रहा, ओ भाई, मुझे तो लगता है, एक्जाम स्टाट हो चुका है, और हम लेट हो गए, अरे सच में लेट हो गए, यार, जल्दी से चलते हैं, अरे, यह क्या हो रहा है, मैं अंदर क्यों नहीं जा पर रहा, अच्छा, So, finally, दोस्तो, एक्जाम की बेल बच चुकी है, और हमारी एक्जाम बिल स्टाट होने वाली है, तो यहां पर आ गया है, कि हमें भाई पास करने के लिए, एक्जाम में कम से कम बी ग्रेड लेना है, ओ भाई, यह क्या, यहां का क्लास्रूम तो बिलकुल ही खतरनाक वाला है, और यह, यार, हमारा रोफी रोफ स्टुडेंट बन चुका है, यहां पर इस कॉलेज की यूनिफोर्म में आ चुका है यह बंदा, और यार, देखो, हम कहां बैठें, यह सर्कल के अंदर जो बैठें हमें, और वो सामने हमारी टीचर है, और यह क्या, ओ भाई, हमारी पास तो टाइम तो बहुत जादा कम है, और यार, यह तो फस गए हम भाई, इस बार तो नहीं कर पाएंगे एक्जाम टोप, मुझे लगता हम तो फैली हो जाएंगे, भाई, चिटिंग करी नहीं पाई, यहां तो मैं क्लास रूम देखनी में रे गया, और यहां पर टाइम ओव पाई, यह वाले एक्जाम में तो मैं फैल हो जाऊँगा, ओ भाई, थोड़ा सा, ओ भाई, फाइनली टाइम ओवर हो गया, और भाई, मैं फैल हो गया, अरे, एक ही भार में फैल हो गया, दोस्तों, अब आगे क्या होगा, चलो, इस बार तो मैं बिलकल भी ताइम नहीं बे बैड जो जल दे से आके यार दोस्तों इस पार भी टाइम उतना ही है और भाई अब मुझे इधर चलना होगा भाई कुछ तो करना पड़ेगा इस टौफर के पास नहीं अगले के पास चल के देख रहे हैं ओ भाई यह भी तगडा लिख रखा है यार इसकी हैंड में हमने भाई टोप कर दिया और यह है मैत का एक्जाम जिसमें मैं वैसे ही फेल होता हूँ तो भाई यहां पर मैने अपने पासवाले की नखल करना फिर से स्टाट कर दिया और यह पता है मेरी राइटिंग एसी क्यों हरी है क्योंकि मुझे सामने वाली की कोपी में भाई दिखाई दे रहा है तो मैं भी एज़िती वैसा का वैसा लिखता जा रहा हूँ अब जो भी नमर आएंगे वो आ जाएंगे ओ भाई टीचर ने फिर से देखना है स्टार्ट कर दिया है और मैं आखी चुपचाप अपनी स्वीट पर बहच चुका हूँ और वापस थे भाई तो टोपर निगला और मैं भी टोपर बन गया तो चलो दोस्तों मैत का एक्जाम भी हमने टोप कलिया यार कोई हाड सा लेवल दो भाई ओ भाई अब की बार तो इन्होंने हद ये पार कर दी यार यहां पे देख रहे हो बीको कितना पीछे की तरफ किसका दिया है तो कोई बाइ हम भी चीटिंग के अन्दर अवल हैं फिर से घीटिंग करने लगए है और भई मने पूरा धया द्यांग था ला मॉबाएल में है और हमारा पूरा नकल में है तो लेकिन इस बार supply है उसे भार मेही खतर नाक वाली है तो जल्दी से माहीं की नजर इसर इए उससे पहल भाई पूरी की पूरी शीट न हमने फुल कर दिया है और यह लो भाई इस ट्वाफर का दो पूरा का पूरा निकल माली है अब बाजु वाले का टीप न बाकी है भाई इसका भी मैं पूरा टीप के जाऊंगा भाई आस तो पूरी की पूरी शीट बर दूँगा और इस वाले में भी आ प्लस लूँगा भाई टोपर बनूँगा मैं ग्लास का चिटिंग कर करके ओ भाई मैं में वोर्णिंग दे दिये जल्दी से जाके बैठते पनी सीट पर वरना यहीं मारे जाएंगे तो भाई मैं ने अपनी लेजर लाइट फिर से स्टार्ट कर दिया है लेकिन ओ भाई यह क्या हुआ अरे भाई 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 मैं फिर से मोबैल में देखने लगी यह मैसेज आगी होगा किसी का और भाई इधर हमारी चीटिंग तो देखो हमारा चीटिंग का लेवल तो ओ भाई इतना hard वाला level दिया था इस बार हमें लेकिन फिर भी हमने भाई A इसको ले लिया है और भाई time over होने से पहले ओ भाई इस ट्यफर ने इतना लिख रखा था ओ भाई यार इस ट्यफर की वज़े से हमारे सिर्फ A याया A plus नहीं आपाया लेकिन कोई नहीं दोस्तों A भी काफी अच्छा grade होता है तो भाई finally हम तो यार टोपर बन चुके हैं चिटिंग करके सिर्फ एक ही बार पकड़े गए हैं अब तक और भाई टोपर बन गए हैं और भाई इस बार तो इन्होंने और भी जाधा hard कर दी यार A को देखो कितना पीछे किसका दिया A++ को तो बिल्कुल point पे ले गए हैं और B को भी भाई काफी ज़्यादा पीछे कर दिया है मतलब पास होना ही मुस्किल हो जाएगा लेकिन कोई नहीं हम भी भाई कम थोड़े है यह टीचर देखने वाला जल्दी से वैड़ जाते है तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दू यार यह ना हमारी लास्ट एक्जाम है तो यार इसमें तो हमें जरूर से A++ स्कोरी लेना होगा तब ही जाके हम भाई एक्जाम में टोप कर पाएंगे तो जल्दी से चलते है और चिटिंगना स्टाट कर देते है ओ भाई यह क्या इसके पास तो नकल के स्पीड ही भढ़ चुकी है अभी पहले बीच वाली के पास कितने स्लो स्लो हम नकल कर रहे थे लेकिन इसके पास तो ओ भाई लेकिन यह तो डफा निकला इसने कुछ भी नहीं लिख रहा है जलो जल्दी से बीच वाली का टैप करते है ओ भाई यह क्या टीचर ने वर्निंग दे दियो जल्दी से हमें बैठना होगा यहाँ पे तो टाइम निकला जा रहा है और यह टीचर तो बहुत ही जादा खडूस है चलो जल्दी से चलते हैं बाई यह देखो यह इस बीच वाली के पास में नकल की स्पीड काफी डाउन चली जाती है लेकिन यह साइड वाला जो था इसके पास नेकल की स्पीड काफी फास्ट थी लेकिन यार वो टफर है उसने इतना ही लिख रखा है तो क्या करें मजबूरी में अभी हमें इस बीच वाली का ही लिखना होगा और टीचर फिर से देखने वाला है अरे यार जल्दी से बैठते हैं यार यह टीचर को जा रहा ही देख रहा है यार इसका तो कुछ चांप करना होगा मुझे लगता है इसके आखे वाली के पास चलते है ओ भाई अपके बार यह आगे वाला तो काफी बड़ा टोपर निकल यार इसके पास देख रहों कितनी फास्ट लिख रहे हैं और यार इसके पास तो हमारी ड्राइटिंग स्पीड ही काफी ज्यादा फास्ट हो चुकिए और यहां पर लोग सकते हो टाइम भी काफी कम बचा और पास होने के लिए अब भी वी हमें अच्छा सा इसको लेना और एछलदी कर जलदी कर अब भी तीचर उदे चारा जल्दी से हम लिख लेते हैं लेकिन टाइम काफी कम बचाया और यार यह बीच वारे के बास तो गया अर्षै। दूस्तों जब एक कोर आ चुका दोस्तों ए 16rant जेकिन प्लस लेुटा लेकिन मुझे टोप कुण नहीं एक DCs मुझे अपलते हैं छास और इसके पास हमारी स्पीड भी काफी चलती है तो सबसे पहले हम इसी कार नकल करेंगे ओ भाई यह क्या यह तो डफर निकला यार इस बार क्या सीट चेंज कर दी के यह उसने काफी स्लो लिख रहा का था मैंने कम्पलीट उतार लिया उसका और अभी तक देखोई सिर्फ इत हमारा उपर से डो लाइफ लइन तो हमने ओलरड़ी खराब कर दी यह अब सिर्फ लास्ट लाइफ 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 लइन बच यह और इस एक्व्प विक 500 बेख लेकिन यार यहां पर Pre Hashal ने वोरनिंग भी दे दिए वार पेस से देख रा है आरे यार पूरा क पूरा यह तो वैसे slow type करता है अरे यार इसकी writing slow है और मेरी भी slow है ओ भाई बच गया यार अब भी मारा जाता अरे वापिस थी रिस्क लेना पड़ेगा अब की बार भी risk लेना पड़ेगा टाइम बिल्कुल नहीं बचा है और मैं यहाँ पर इसके pass में क्यो टाइप कर रहा हूँ यार इसकी क्यो नकल कर रहा हूँ में यार यह काफी slow नकल कर रहाता है मनलोग क्या ही करूँ में अब क्या करूँ यार मैं तो मारा गया भाई हो गया time over हो गया मैं पास भी नहीं पाया इस बार तो पिछले बार भाई टोप करने के चक्कर में आउट हो गए थे और इस बार भाई पास भी नी कर पाई कितनी सरम की बात है भाई मुझे लगता है मैं तो फैली हो जाओंगा एक्जाम में अब तो कोई चांस नहीं बचा ये लाश लाइक नाइन थी और यहां पे भाई ये क्या ये मैं ओ भाई इन्विजिबल हो गया लेकिन टाइम ओवर हो गया अरे भाई दोस्तों हमारी तीनों की तीनों लाइफ नाइन खतम हो चुकी है अब हमें हमारे रिस्क पे ये नकल करनी होगी तो ये लाश की चांस है हमारे पास चांस तो है यह नहीं मतलब अब की बार तो से पहले आके वापस बैट गया हूं और भाई इस बार मुझे कोई रिस्क नहीं ले ना अरे भाई वापस बैट वापस बैट दोस्तों टिपसंद दादा की वज़े से हमें जो तीन लाइफ लाइफ लाइन मिली वह सारी की सारी खराब हो चुकी है और अब मैं अपने रिस तो लेंगे ही कुछ भी हो जाए भाई इस बार तो तो कर नहीं है करना हिए टोप नहीं टो फास तो है पलिस्ट बहर हो ना है तो यहाँ पे टाइम फिर से कम है और यार अगे टोपर के पास चलते है लेकिन ये क्या टीचर ने फिर से वर्निंग देद ये और भाई ये इस लेके पास आचुके और भाई इसने काफी ज्यादा लिख लिए लेकिन अरे भाई फिर से इनिवीजिबल ओ भाई इन्वीजिबल हो चुके हैं फिर से इस पार भी पकड में आएंगे और मुझे लगता है इस पार तो भगवान भी चाता है कि मैं भाई एक्जाम में टॉप क लिए तो इसलिए तो कहता है भाई अल्ला पहरवान तो घड़ा पहरवान भाई जब टीचर ने मुझे देखना इस्टार्ट किया ना तभी भाई मैं इन्वीजिबल हो गया पता नहीं तो फाइनली दोस्तों मैंने एक्जाम में टॉप कर लिया यार तेनों की तीनों लेवर जिसके अंदर भाई मैं बहुत ही मुस्किल से पास हुआ हूं दो बार फैल हो गया था लेकिन लाश्ट ट्राइंग में हमने चांस लिया और भाई रिस्क लिया और रिस्क से हमने भाई टोब भी किया तो चलो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना है कैसे लेगी यह वीडियो कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कर अच्छ लेगे तो लाइक करना शेयर करना चैनल को जरूर उसे सब्सक्राइब करना फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए टाटा बाई बाई